हमारे देश में गूरू को माता पिता से भी उचा दर्जा दिया जाता है। किसी भी व्यक्ति के जीवन और उसकी सफलता में सबसे एहम भूमी का गूरू की होती है। आज सिक्षक दिवस के अफसर पर नेशनल वोईस आपको एक ऐसे सिक्षक से रूबरू करवाएगा जिसने अपनी कला से देश में ही नहीं बलके विदेश तक अपनी कला और अपने गूरू का नाम रोशन किया है। राजदानी लखनों के शकुंतला विश्व विद्याले में आर्ट्स के प्रोफेसर अवदेश मिश्रा जी पूरे देश में एक ऐसे एक लौते प्रोफेसर हैं जिसने फाइन आर्ट्स से डॉक्टर ओफ लेटर्स की उपाधी प्राप्त की है। आपको बता दे कि इनके दुआरा बनाई गई चित्रकला देश विदेश तक प्रदशिनी के लिए जाती है। तो आज सिक्षक दिवस के अफसर पर हम आपको कुछ ऐसे ही सिक्षकों के बारे में बता रहे हैं जिसके चलते ये भी एक सिक्षक हैं जिनोंने अपनी फाइन आर्ट्स के चलते तो किसी भी व्यक्ति के जीवन और उसकी सफलता में सबसे एहम भूमी का गुरू की होती तो वोईस आपको ऐसे ही सिक्षक से रूबरू कराएगा। सिक्षक दियोस के उसर पर सभी आचारियों, सभी मित्रों को नमस्कार करना चाहता हूँ, उनको सिक्षक दियोस के उधाई देना चाहता हूँ, जहां तक मेरे कला का सवाल है, मेरा बचपन एक गाउं में बीता है, तो गाउं की संस्कृति, गाउं का रहें सहन, वहां की प चित्र रच्चे गए, अनेक थीम्स आई, अनेक विशय आए, अवे विशय कभी उत्सो के रंग रहे, तो कभी बच्पन रहा, कभी स्कूल के बैग से पीठ पे लादे, बोज तले दबा बच्चा रहा, तो कभी अभी मैं ऐसी पेंटिंग बना रहा हूँ, जिस पर कुछ अक्षर हैं, जिस पर कुछ गिंतियां हैं, गिंतियां वही हिंदी की, जो हमारी हिंदी की गिंतियां लोग भूल रहे हैं, मैं उनको अपनी पेंटिंग के माध्यम से सुरक्षित और सनरक्षित करना चाहता हूँ तो यह हमारे साथ है प्रोफेसर आउधेश मिश्रा जी जो की पूरे हिंदूस्तान में इक लौते है ऐसे प्रोफेसर है जिनुने डॉक्टर ऑफ लेटरस में फाइनल से डॉक्टर ऑफ लेटर्स में उपाधी प्राथ की है तो इनका कहना था कि साफ तोर पे कि गुरू ऑव झाल झाल